तमाम आप वरिष्ट गन्यमान ने जंग जिन है हमारा अन्दमन है मेरा अभिनंदन है देनोदा को बापी और प्रदेपिया जितने भी जयात अजयात लोग हैं मेरा अभिनंदन है समाज के चोथे स्थम्द के मुठ्य परहियों को जो हमारे मीडिया के बंदो पसके थे और सबसे जादे मेरा अश्रवाद आउशने है आप बच्चों को जिन्होंने आज मुठा दिया हम सबों को आपके बीच में आने के लिए मैं सबसे पहले अभिवादन करता हूँ अभिनंदन करता हूँ उन दो सक्स को जिसकों की कुछी देर बात साइथ हमारे और आपके बीच लाए जाएंगी जो हमें जानकारी दी गई है प्रथम योड़ आई है वो शम्रुता सालिक चपड़ा की आप हैं और आप दोरा के आप हैं जो दूईतिये हैं जिने पुरस्कृत करने की योजना है सवाल है प्रथम और दूईतिये हैं ये पुरुष्टार के रूप में हमने कहा था पिछले वर्स दीपेंदा हमारे बीच में थे हमने उन्हें एक सब्स से अलंकृत किया था हमने कहा था दुपेंदा यो आरे वर्धी संफ ए वर्धी फादर दूखता सर कि आप एक योट्ट्र के रूप में आज भी अपने जिस तरह से आपने उस पृतिवान को रखा मैं भी खुसकिस्मत हूँ इस रूप में कि मुझे एक अभिवावक के रूप में मेरा बाल्य आवस्था इस सालुप चप्रा बिद्याले में बहुत बीता है मैंने पिछले बार भी कहा था इस सालुप चप्रा बिद्याले में मेरा बाल्य काल बीत गया और उस काल ले काल को, इस अवस्था को, आप अच्छो, कल जहां भी चले जाओगे समाज की किसी भी कोने में, इस दोर को आप कभी भूल नहीं पाओगे, यही सत्य है, मैंने कहा था, कि कैसे यह जंगलों से भारा फूटूस और सियाकुल का रहता था, आमें बहुतों मेरे कहने का काथपर जैस कि भावन अपना कुरूप से मैं साजुचपडा में मेरा पाल लवस्था क्यों भी था, यसलिए कि उस महान भी मुती जिनको दाजुपता साथ के साथ याद करते हैं, स्रीफद्री नारांज्या, बियंज्या, वो मेरे अपने मामा थे, मैं उनका बहा जाओ, तो इस रूप में मैं यहां पर, मैं यहां पर रहा, मैं यहां के चीजों को देखा, और उत्तर और दक्षिन, साजुचपडा दक्षिन, और निर्सा के उदर उत्तर, और ये सिच्छा जगत, आज भी गुरू कहा था, गुरू गोबिंद, दोडू खड़े, का गुरू के ठरेक करना चाहिए, इनके अगे पहले सर जुखना चाहिए, तो वहां भी इही जाम रहा है, कि गुरू के पहले पहला सर जुखेगा, क्योंकि वह गुरू ही है, जिस रही कि कुविंद के बारे में बता है, तो ये गुुरू के रूप मे, चाहे वो पी atmos यहां ह है चाहे हो मेरे पिं Dads say about a restaurant 77 winter छो फुर्द मेले शरीर में है छो थी है इसलिए सिख्छा की वर्यमा अब झूग जो limit of to जिख्छा चेटर डिने हो आप ज़ी आपके बजले शेज़र ग्रुल की घुल Tut जो एक आशिरवाद आपके पती रहना चाहिए, वो हमारे पती है, और मैं कहीं न कहीं, उस इसमती सुरूम में चाहत, अपने को बाता हूँ, कि इस वर ने मुझे कहीं मौना दे दिया, कि आज सानुट चपा में मैं पिछले साल भी ख़़ा था, आज भी मैं ख़़ा हुआ, पिछले बार दोनों चाहतर फ़स्ट और सेकेंड करने वाले दोनों बच्ची ही थे, हमारे अरभी सिंग साहब, हर्मास्टर शाहब, जो एक इस पूर्तिवान, एक जीवन और बहुत जोसीले, जो चंद मैंदे के बाद ही रिटार करने वाले हैं, लेकिन आज देखने के ब मन से ही कोई नौजवान हो, वो अगर आज के काम को कल काल देतो हो, मन से भी कारन कोई ऐसे नौजवान हो, जो निरासावानी हो, जिसका किसा कारात रख रुख नहीं है, तो चाहे किना भी नौजवान क्यों नहीं है, वो पुला है, और अगर कोई सीनियर सिटियर के दोर न जाता हुआ हमारे संकर राजे से आदमी हो यह हमारे हर्वी सिंगे से आदमी हो इने कोई बुरा देख सकता जिस तरा सी ये चोज से भाय हुआ है मेरे दोस्तों मेरे बच्चों आपको इंगित करके मैं कुछ कहना चाहूंगा आप से मैं कूछना चाहूंगा आपने उल्मा रुडार्स का नाम सुना है उल्मा रुडार्स का आपने नाम सुना है नहीं सुना है कुछ ने सुना भी होगा उल्मा रुडाल्फ एमेरिका की एक ऐसी बिकलाम में थी जो पोलियो ग्रस्ट थी जिसे पाल्ले आवस्ता से पोलियो था लेकिन उसे बच्पन से ही उसके मन में एक जज़बात था कि मैं एक पेज धारिका बनूँ मैं एक रानर बनूँ लेकिन जब डॉक्टर के पास लेकर उसकी मा गई थी तो डॉक्टर ने कहा कि ये पोलियो ग्रस्ट है इसे ये बैसा की चाहिए इसके साहरे ये चल लेगी उल्मा रुडाल्फ उने पूछा था डॉक्टर से कहाँगा डॉक्टर साब क्या मैं धोड़ सकूंगी डॉक्टर ने कहा था बेटा तुम चल लो ये बहुत कुछ है ताकि कुछ आपने सपने को कुछ और दूसरा सपना देखना सुरू कर दो सपने को बदल लो तुम लोट कर आई भी मा के साथ घर रोते हुए मां से पूछी थी उल्मा रुडल्फ ने पूछा था कि क्या मैं दोड़ पाऊंगे मां ने कहा था एक मां चाहे मैं हो चाहे आप रहुँ चाहे कोई भी हो एक मां ने जिन हमें जर्म दिया नव साव मैं जिस गर्म में रखा मां अपने बच्चे को जिन हमां जान सकती है दूसरा कोई जान सकता है तो फगवा ने जान सकता है इसलिए उस भाखा मां ने कहा था कि बेटी तुम दोड़ोगी क्यों दोड़ोगी नहीं तुम दोड़ में नाम कराओगी अब उल्मा रुडल्फ के पास दो ही पिकल्ब था एक तो या तो वो अपने माँ के बात को याद करती उसको सत्य मानती या ने तो दूसरे डाप्टर की बात को सत्य मानती बोल्मा गुडाल्फ ने अपने माँ के बात को माना और उसके बिद्याले में इसी तरह का कोई बिद्याले सालूप चप्रा के ऐसा रहा होगा जहांकर वो एक कोई आयुजन था उस आयुजन में दोड़ का आयुजन था तो उसमें उसने भी फाग ले लिया। भारे ले लिया है, दोड़ में भले वो लाश्ट में थी, लेकिन बिधाता काता है कि कर खुदी को पुलन देता है, कि खुदा पूछे तेरी रजा क्या है। प्यत्ती रहा होगा, जो देख रहा था वहां पर, उसने जब हो गया तो उस बच्ची को पुलाया, कहा तुम्हारा क्या सबना है, बता है, कहा मैं तुम्हें कोच दोगा, वो यह कूच था, अच्छा कोच था, और उसने उल्मा गुडॉल्फ को उसने दोड़ का कूचिंग और मैं कुछ भूटी बात नहीं करा, मेडिया का लोग मेठे हुए हैं, आज मॉबाइल सब के पास है, गुगल में जाकर सर्च करके आख देख लो इससे, उल्मा गुडॉल्फ ने पीजिंग के ओलेंटिक में, उसने दोड़ में तीन गॉल्ड मेड़ जीते थे, तीन गॉ पिकलांड वो होता है, जो मन से पिकलांड हो, जिसकी सोच पिकलांड हो गई है, वो पिकलांड। जितने आखों से आप देख रहे हैं, जितनी आखे आज आपको देख रही हैं, जितनी आखे आज उल्मा गुडॉल्फ के बारे में दो रही हैं, ये दो ही आखे थी, इसलिए मेरे दोस्तों, मेरे बच्चों, आज कल आज समाज के किसी छेतर में जाओ, मुझे ऐसा लगा क आपको मैं संभोवित कर भुछ बाते हूँ चाहे आप कही भी जो जो आप दो चीज रखोगे प्रोजिटिवनेस अपने साकारत मत सोच को कही जाने नहीं देना जब नाकारत मत बिचारावे जब निकेती बारे तुम सोच लेना को नाकारत मत पाहे जो तुमारे किता सुनती को रोकने के लिए है कोई चीज सा संभाव नहीं है जो तुम नहीं कर सकती हो तुम सारा चीज को कर सकते हो इसलिए हमारे धारत के राश्पती और रहान बैग्यानिक अदुल कलाम अजाज साम ने कहा था उन्होंने कहा उन्होंने कहा कि सफने वो देखो, जो परे हो। सफने कभी छूटे मन पेखो। इसलिए मैं भी आफ से कहा है। मैं आफ से कहा है। कि आफ सफने परे देखो। आप दोनों जो आख सालुक चप्रा का नाम रोसन करने के लिए आप यहां आये होई और वो भी लोग, चाहे वो थाड हुए हो, चाहे वो किबल पास ही हुए हो, वो कहीं अपने कोई रफीरिय और अप समझो आपने एडिसन का नाम से रहागा, एडिसन एक बहुत बड़ा बग्यानिक महार बग्यानिक थे, जिसने बल्म का अविस्कार किया, यह जो बल्म आफिर जल रहा है वो आभी एडिसन ने 600 बार वो जिन्दिगी में फेल हुआ है अफिर एक्स्परिमेंट रहा, जब उसे लोग कहते थे, कि अब तुन अपना च्छोर तो क्यों कहते चुए, तो उन्होंने वो बोलते थे, कि आप मैं सखलता के बहुत करीब पहुँच गया हूँ, कि क्योंक हमने ये चौलोगदी है, कि आज आप ने स्लुचक्रा का नाम यांत के रहसन किया है, कभा रण कि किसी कोने में कही का ना आक्षारोषन करो, तो यह मच और आपने को लाणीटो पूर करेगा, यह स्लुचक्रा को लगजस करेगा कि कहीं ने दरी, आप, हमने एक ऐसे बच् प्रफने को अगर तुम देखना छोड़ देते हो अगर तुम उसके तरफ कंग करना छोड़ देते हो तभी तुम फेल करते हो नहीं तो तुम फेल नहीं हो कुछे मेरे बाद रिकार करेंगे बेरोदा और सालुप चक्रा और के तमाम बिसिश्ट गन और आप हमारे पीके बनर्जी साहब शंगरदा जिस तब से इन्हों ने एक सुरुआ और एक बहुत निस्वा करूप से काम कर रहे हैं हम ये चाहेंगे कि आप लोग अगर कल की तारीफ एक रन्नीती तैकर के फिर इनके जनुरी पे बाद रिटाइर्मेंट के बाद अगले साल इसी तरह के धंजबन इन्हे हम लोग पुलाग पुलावें और पुरस्कृत करें ऐसी भी बातों पर अगर हम लोग कल सोचें तो हमको लगता है कि एक अच्छा पाहल होगा एक अच्छी ये आप लोग निर्मेलें और मैं यही काता हूँ कि मैं गल्ती से हो सही से हो कही कही आदमी में कुछ होती है मैं भी राजनीती के छेतर में आ गया मेरा जन्म पुद्दाइडी में हुआ मैंने बताए कि हांडर हाइ स्कूल में मेरे पिता है मास्टर थे और वहां से मेरा एक अच्छी जन्म हुआ मैं ये सील में नोकरी मेरे कायर कर गया और गलती से सौधा के वस या किसी वस मैं राजनीती के छेतर में भी चला गया और राजनीती में में एक कांगरिस पार्टी में में प्रदेश में हूँ लेकिन मैं एक बात को मानता हूँ कोई गत्ती खराब नहीं होता कोई दल खराब नहीं होता कोई तर तो खराब नहीं होता, खराब वो होता है जो अपने रूप में, एक जो इस्थाफित जो मुल्य है समाज की, उसके खिलाब जो बात करता है, चाहे वो कोई भी रहे, वो गलत होता है, कोई दलाब, कोई पार्टी नहीं होता है, इनी बातों के साथ मैंने एक शवाज म पिछले साल था मुझे जानकारी मिली कि इस विद्याले में फैंड की चोरी हो गई, क्लास में इसे फैंड चोरी हो गई, यह क्या होता है, पैसे होता है, यह विद्याले जहां पर की तीन का चद्रा था कभी बिछा हुआ जब हम रहते थे, आग इतना अच्छा प्रांगन बन करने हैं, कंप्यूटर की चोरी हो गई, वो चोरी करने वाला कही न कहीं से, कहीं न कहीं से समाज का रहा होता, उसके भी बच्चे, उसके भी परिवार से, कहीं न कहीं से, यहां आकर कोईने कोई सिच्छात दिन कर रहे होंगे, हो सकता है, वो अग ज्यानता, हो सकता है, और मैंने सोचा एक छोटा सा प्रियास की उनबर, छोटा सा प्रियास क्या, रॉक्फेलर, रॉक्फेलर एक बहुत बड़े थे, रॉक्फेलर का नाम तो आप लोगों ने सुना हुआ, रॉक्फेलर से एक बार स्वामी विवेकानंद की मुलाकात होगे, स्वामी मार में रहा जाए तुम इसके लाइए कुछ काम करो। वहुत बरस्बीद गे। उसके बार रॉकफेलर ने एक फांडेशन बनाया, रॉकफेलर फांडेशन जिसे छेट-चेट्रों के लोगों को वहां पर ये करने की पुरस्चित करने की बात हुई। कुछ दिनों के बाद राखफेलर स्वामी बीने का अगन समीर और श्वामी जी को कहा राखफेलर ने कि आप मुझे धन्य बाद दीजिए कि आपकी बातों को मैंने माल लिया शादी जी ने कहा कि तुम मुझे धन्यवाद दो कि तुम्हें मैंने जीने का ठंग सिखला दिया तुम्हें मैंने जीने का बज़बिया दिया मुझे लगा कही एक छोटा सा ही प्रियास के उड़ा है जब रांग से तूपन रहा था लंगा जाने के लिए पांगलाते की बोली जैनला काट बेडा ले तो वह भी पानुका रेत काुछ कर ने वहां पर वह दे रहा था वो भी अपना कर रहा था कि मैं भी समुद्र में अपना बालू के रेख को दे रहा हूँ जब हरवान जी उदा से जीत कर आए और सब की हो रही थी तो हरवान राम जी ने गिलहरी को बड़े प्यार से उसके सरीर पर प्यार के तीन उंगली दिये थे जो आज भी उसके गिलहरी स्कुरिल के सरीर पर तीन उंगली तुम लोग दे रहे होगे और उसको कहा जाता है कि वो राम जी ने उस गिलहरी को आसिरवाक्त के तोर पर दिया था जो वो रेख का कंदे रहा था मैं ने सम्झा कि बहुत कुछ सौंछ रामप फैलर नहीं पन सकता हूँ और लोगों को जोटा सा योगदान होगा जिन कमरों से ठेन की चोरी हुए है who our my fan, sinning fan, अपने तरफ से देंगा, मैं गारी पर ले कर आया हूँ. मैंने बोलोफसों, तालिमत बजाओ, क्योंकि अगर कुछ किया है, किया है तो मैंने अपने कूर्वच के लिए गिया, किया मैंने अपने किता के लिए गिया, किया किया मैंने मामा के लिए किया किया मैंने दासुता सांथ के लिए किया किया मैंने सारे सिखचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचचच एक दूसरे के परसी इंश्या ना हो, एक दूसरे के परसी दोईस ना हो, एक परसी के दूसरे के प्रती भेद भाव ना हो, जहां पर हो बसुद्ध कुडंग कम, जो भारत की अउधारना है, जो हमारा सोच है, उसके अरूप कम से कम, सालुक चक्रा में, एक दूसरे या यहां से यह कि यह एक आगशा कपया जलना सुबू हुआ है सिख्षा की आग में इसको एक प्रच्वरिंद करने के लिए एक प्रच्छ्च हाब ने पहली किया निसकी तरस कोई न कोई पढकाँ करने वाला चाहिए इनों पहली किया इन्हों और परदी साद आगे बेरुन एक और उधारण देख लेए, मैं अपने बानी को दिराम दे दूंगा, एक बात दुन लो, इसलिए के आपको देखकर, और तुम्हीं के पता बोल चाहे, तुको आमर पता सुनो तुम्हीं, तुम्हीं आमर पता सुन ले, हम ये कहना चाहते हैं, मैं एक चीज़ इसलिए बोल मैगनेटिक जो सूई रहता है, उसके रूप में काम करें, तो हमको लगता है पही न पहीदब करें, हम सभी मंच, इसके लिए हमने अपना योधगान किया है, आपने एलफरेट नॉबल का नाम सुना हुट, एलफरेड नॉबल का नाम सुना है आपने? एल्फरेड नोबल जिसके नाम पर नोबल प्राइज दिया जाता है और दुनिया का बड़ा से बड़ा आदमी चैस कितना भी बड़ा क्योंना हो गया हो उसकी दिली तमन्ना राती है कि अगर हमको नोबल प्राइज मिल गया तो हमारा जीवन धन्ने हो गया एल्फरेड नोबल के बारे ने पता था एल्फरेड नोबल ने भी तीन सो एक्सपरिमेट किये थे लाइफ में और उसने लास्ट जो एक्सपरिमेट किया था वो था कि उसमें डिनामाइट बनाया था दिनामाइट बनाया था, जो दिनामाइट आजया, कही नाम सुनते होगे, तो दिनामाइट जब बनाया, उस समय का दोर था, युद्व में उसका प्रियोग होता था, और उसका नाकारात्मत प्रियोग पहुंचाता होता था, वो नाकारात्मत प्रियोग, एक भी, कि अच्छा हुआ कि माउट का सौधा कर मर गया अच्छा हुआ कि माउट का सौधा कर मर गया अच्छा हुआ कि माउट का सौधा कर मर गया अच्छा हुआ कि माउट का सौधा कर मर गया अच्छा हुआ कि माउट का सौधा कर मर गया अच्छा हुआ कि माउट का सौधा कर मर गय कि ये मेरे मरने के बाद क्या मैं इसी रूप में याद किया जाओंगा क्या मैं मौट के सवदागर के रूप में याद किया जाओंगा क्या मेरे जिंदिगी का अंती ही होगा तो एलफ्रेट नॉबल ने ये किया कि उसने अपने जीवन के धन को बदल दिया और अपने जिन्रे सारे पैसे जिन्रे थे उसका ट्रस्ट बना कर उसने एक नोबल प्राइज देने के देना सुरू किया और आज सभी आपनो जानते हो कि उस छे छेतर हैं समाज के छेतर छेतर जहांपर की नोबल प्राइज दिया जाता है ऐल्फरेट नोबल के बाद उस नोबल प्राइस सुब करने के बाद भी एलफरेट नोबल 12 साल तब जिंदा रहा लेकिन आज एलफरेट नोबल मर भी गया तो मरने के बाद भी उपामर है इसलिए कि उसकी जो कीरती थी एक तरफ दिनामाईट बनाया था दूसरा तरफ ये काद ये जो कीरती थी ये कीरती अमर रह गई इसलिए कीरती आदमी नहीं मरता है अगर आदमन नहीं मरती है हम नहीं मरते हैं आप नहीं मरते हैं आपके कीरती नहीं मरेगी तो कीरती जब नहीं मरेगी तो ऐसे कीरती वान आप बनो ऐसे यासस हुए आप बनो, ऐसे रूप में आप याद किया जाओ, कि आप चाहे इस भक्ति पर रहो या नहाओ, आप याद किया जाओ, क्यूंकि याद करने वाला कोई ना कोई आएगा, चाहे दासकुता साथ कोई याद करने के लिए आज कोई लोग आ जाएं, बद्रियारा इसे उस गूप में आपको याद रखेगा इसलिए साकार अत्मत सोच के साथ चलो और इधी चंद बातों के साथ आप दोनों को पुना में आस्रीज देते हुए धन्यवाद देते हुए आप दोनों का फुर परिज़े अभी प्राथ होगा इसके साथ ही आप सबों को भी मैं आशिरवाद देता हूँ इस मंद से मैं यहीं काता हूँ कि यह जो अन्यांच सुरू हुआ है यह आज नहीं यह नोमल प्राइच के जैसा यह देवत दिन बढ़ते चला जाएगा इसका हमें बिस्वास है यह सुरू जब हो गया है तो और जांचे से यह बढ़ेगा बढ़ अब वर्म सरकार जैसे हमारे वो जिस्वी लोग जो डॉक रखनी हुए है जो मंझ संचालन कर रहे है या तो बलियापूर जै निरसाज है मामा के घर में चाचा के घर में जाके रहे जाना के कहीं पड़ें लेकिन ऐसा क्यों नहीं हो कि सालूप चक्रा हाइज स्कूल में प 80, 80, 80, 86 में, मैं बता रहा हो, कि मेरे घर में छोटा सा सेलोर का, सेलोरा का टी भी था, उस समें कुछ नहीं लगता था, कि कहा टी भी होगा, लेकिन कहा था, कि जाल भर भाई देंगे, और आज ये मॉवाइल, इसलिए इसलिए में सब कुछ आमारे हाथ के हाथ में है, इसलिए बिग्यान इसलिए कि हम और आप यस तरह से तरफी कर रहे हैं मैं आपको इस बाग का बचन देता हूँ इस तरह को साक्षी रखे काता हूँ कि वो तिन दूर रहे हैं जब साल चमणा हाई स्कूल में भी प्लस्टू की पढ़ाई सुरू होगी इन चंद पातों के साथ इन चंद चीनों के साथ आप सबों को प्रण में अपना असिवाद देते हुए और आप सभी भुजुर्वजन को आप पीके बनेवी था श्रंगरदासा जिसले पिछले साल भी मुलने का मुझे शौरात के प्राप्त हूँ आप लोग अभी बढ़ने व्युक्त का लिए पाण डेवाओ जो अभी बात हो रही थी मैं नहीं बता सब्सक्शक सिस्था आप समों को कर्जोट प्रणाम करता हूँ अपना नमन करता हूँ और आप समों को आशीष देते लूए प्रधान अचात जी को करता हूँ कि आख मेरे दिलमें न सही तेरे द आप दिनली चाहिए आप दो